How to connect Bluetooth speaker to your laptop in 2020 and 21। आज के वीडियो में इस मेथड, इस प्रोसेस को किस तरीके से अप्लाई करना है यही मैं आपको बताऊंगा। बेसिकली यहाँ पर ये जो टॉपिक है मैं कवर कर रहा हूँ बिगिनर्स के लिए, और यहाँ पर प्रोसेस बताने से पहले मैं यहाँ पर ये जो Bluetooth Speaker है इसके बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देना चाहूँगा। जैसे कि अगर आप एक बजट Bluetooth Speaker आप सर्च कर रहे हैं तो आपको एक राइट Bluetooth हेडफोन यानी कि स्पीकर मिल जाए। तो ये जो Bluetooth Speaker है ये है बोट की तरफ से, बोट स्टोन ग्रेनेट इसका मॉडल नंबर है और इसे मैंने परचेज़ किया है फ्लिपकार्ट से रुपीज़ फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ में। तो ये है इस Bluetooth Speaker का एक बॉक्स। अगर आप एक बजट Bluetooth Speaker देख रहे हैं जिसमें आपको एक अच्छा खासा बैकअप मिल जाए तो आप बिना एनी डाउट इस Bluetooth Speaker के लिए जा सकते हैं। स्पीकर में आपको जो बेस है अमेजिंग मिलेगा। अगर आप घर में छोटा पार्टी करते हैं, घर के अंदर अगर आप पार्टी कर रहे हैं तो यह Bluetooth Speaker आपको काफ़ी अच्छा प्रोडक्टिविटी देगा। तो यहाँ पर इसका जो प्राइस है पंद्रह सौ रुपये और ये आपको ऑफलाइन स्टोर्स पे बिल्कुल भी अवेलेबल नहीं मिलेगा। आपको इसे परचेस करना है तो ऑनलाइन स्टोर से ही यानी कि फ़्लिपकार्ट या अमेज़ॉन जैसे वेबसाइट्स पर ही आपको ये Bluetooth Speaker देखने को मिलेगा। इसका जो वॉट है बेसमेंट का वो है फाइव what है, तो लेकिन इसमें जो बेस है वो अमेजिंग है। आपका पैसा पूरी तरीके से वसूल हो जाएगा अगर आप इस Bluetooth Speaker को मिल परचेस करते हैं। तो इसमें आप अगर मैं बैटरी बैकअप की बात करूँ तो बैटरी बैकअप इसमें आपको ईज़िली मिल जाता है। सेवन आवर्स का इसमें आपको बैटरी बैकअप मिलता है अगर आप पूरा हंड्रेड परसेंट इसका वॉल्यूम यूज़ करते हैं। लेकिन आप फिफ्टी परसेंट अगर आप इसका वॉल्यूम यूज़ करके इसमें सॉन्ग प्ले करते हैं तो आपको ये ईज़िली टेन आवर का बैकअप दे पाएगा। So now let's start the method. तो यहाँ पर अपने Bluetooth Speaker को अपने लैपटॉप से कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले आपको इस Bluetooth Speaker को टर्न ऑन करना है। पावर बटन पर आपको दो सेकंड के लिए प्रेस रखना है और आपका Bluetooth Speaker यहाँ पे टर्न ऑन हो जाएगा। एज you can see यहाँ पर लाइट ब्लिंकिंग होने लग चुका है। अब उसके बाद इसे अपने लैपटॉप से कनेक्ट करने के लिए आपको अपने लैपटॉप में जो Bluetooth का सेटिंग है उसे आपको टर्न ऑन करना है। टर्न ऑन करने के लिए आपको माउस पे राइट क्लिक करना है और Bluetooth के सेटिंग्स में आपको जाना है। तो जब आप फर्स्ट टाइम अपने Bluetooth Speaker को अपने लैपटॉप से कनेक्ट करेंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ अपने लैपटॉप में जो डिस्कवरेबल का ऑप्शन है उसे आपको टर्न ऑन करना है। तो सबसे पहले आपको Bluetooth ऑन करना है। Bluetooth ऑन करने के बाद यहाँ पर आपको इस ऐड Bluetooth वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, जिससे कि लैपटॉप में जो डिस्कवरेबल ऑप्शन है वो स्टार्ट हो जाए और यहाँ पर आपको अपने Bluetooth Speaker का नाम यहाँ पे शो हो जाएगा। कनेक्ट करने के लिए बस आपको इस नाम पे क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद दो सेकंड में आपका जो Bluetooth Speaker है वो आपके लैपटॉप से कनेक्ट हो जाएगा। एज you can see यहाँ पर एक कनेक्ट हो रहा है। सो now finally जो Bluetooth Speaker है वो फ़ोन से कनेक्ट हो चुका है, यानी कि लैपटॉप से कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पर ऑप्शन आ चुका है कनेक्टेड। तो नाउ इसके बाद अगर आपको डिस्कनेक्ट करना है तो आपको डिस्कनेक्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। सो फाइनली आपका Bluetooth Speaker आपके लैपटॉप से कनेक्ट हो चुका है। तो प्रोसेस एकदम ईजीएस्ट है और जैसे आपका कनेक्ट हो जाएगा यहाँ पे आपके लैपटॉप में जो ब्लूटूथ का ऑप्शन है वहाँ पर आपको अपने Bluetooth Speaker का नाम शो हो जाएगा। तो प्रोसेस एकदम ईजी है, आप इसको ईजीली अप्लाई कर सकते हैं और इसी तरीके से जो स्पीकर है उसे अपने लैपटॉप से कनेक्ट करना है। This will help you in 2020 and 21। Thanks for watching.